जय श्री राम भक्तों, आज का टॉपिक है ब्रह्म मुहूर्त के नुकसान। अब आप कहेंगे कि क्या ब्रह्म मुहूर्त के नुकसान भी होते हैं? तो हाँ भक्तों, ब्रह्म मुहूर्त ही नहीं, चाहे कोई भी कार्य हो, अगर उसे ठीक से नहीं किया जाए तो उसके नुकसान होते हैं। फायदे तो जब होते हैं जब उस कार्य को ठीक से किया जाए, नहीं गलत करोगे तो नुकसान ही नुकसान होंगे। तो ब्रह्म मुहूर्त एक ऐसा समय है जिसका उपयोग आप ठीक से करते हो तो आपको उसके अनंत अनंत लाभ मिलते हैं। पहले हम उसके लाभों के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद हम नुकसान की बात करेंगे, क्योंकि दोनों का ही जानना परम आवश्यक है। क्योंकि आप लाभ जान जाएंगे तो आप नुकसान से अपने आप ही बच जाएंगे। जो व्यक्ति ब्रह्म मुहूर्त में उठता है, ब्रह्म मुहूर्त का समय हमारे जो ऋषि मुनियों ने बताया है वो तीन से पाँच बजे तक का बताया है। तो आप तीन से पाँच के बीच में उठते हो तो आपको आध्यात्मिक और शारीरिक दोनों ही तरह के लाभ मिलते हैं। आपके शरीर में एक अलग तरह का तेज भर जाता है, आपकी आध्यात्मिक उन्नति शुरू होने लग जाती है। अर्थात आप प्रतिदिन अगर ब्रह्म मुहूर्त में उठते हो, उठ करके भगवान से जुड़ते हो, नाम जप भजन ध्यान करते हो, तो आपको दिव्य शक्तियाँ प्राप्त होने लग जाती हैं। आप ईश्वर के करीब पहुँचने लग जाते हो, आपका शरीर निरोगी होने लग जाता है और आपको शरीर में हल्कापन महसूस होता है, एक अलग तरह की ताजगी महसूस होती है। और आपके कोई भी काम है, चाहे कोई बिजनेसमैन है, तो उसके काम अपने आप बनने लग जाते हैं, उसका व्यापार आगे बढ़ने लग जाता है। विद्यार्थियों का पढ़ाई में मन लगने लगता है, विद्यार्थी हर परीक्षा में सफलता प्राप्त करने लगते हैं। इसी तरह से कोई भी काम हो, वो सब काम अपने आप ही आपके धीरे धीरे प्रतिदिन ब्रह्म मुहूर्त में जागने से बनने लग जाते हैं। और थोड़े से दिन आप निरंतर ऐसा कर लेते हो, यानी कि कोई भी आदत बदलने में इक्कीस दिन का समय लगता है। अगर इक्कीस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर आपने ऐसे भजन ध्यान नाम जप कर लिया, कम से कम एक घंटा, जैसे चार बजे उठ जाओ, चार से पाँच तक करो, तो आपके जीवन में आपको अद्भुत बदलाव देखने को मिलेंगे।
आप चाहकर भी किसी का बुरा नहीं कर सकोगे। आप उस नाम के बिना, परमात्मा के बिना एक पल नहीं रह पाओगे, क्योंकि 21 दिन आपने लगातार कर लिया है तो फिर उस नाम में, भजन ध्यान में इतनी शक्ति है कि आपका मन स्वयं ही करने को करेगा और आपको सब टोकने लगेंगे। कोई भी आपको मिलेगा वो कहेगा आपके शरीर में तो बहुत बदलाव है, आप तो बड़े ही अद्भुत लग रहे हो, आप में आप कुछ बात कहोगे तो आपके अंदर से ज्ञान ही ज्ञान निकलेगा, भगवान से जुड़ी हुई बातें निकलेंगी। तो इसके अनंत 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 लाभ हैं भक्तों। ये तो कुछ थोड़े बहुत हमने लाभ बताए हैं और आप अपनी मनोकामनाएं पूरी करने लग जाते हो, आपको पता भी नहीं लगता है कि किस तरह से आपके काम बनने लगे, आपको खुद हैरानी होगी। तो ये हमने बताए कुछ लाभ। अब हम आपको बताते हैं कि ब्रह्म मुहूर्त में जागने के नुकसान क्या होते हैं। देखो, ब्रह्म मुहूर्त में आप जाग गए, जाग के आप परमात्मा से जुड़े, यानी कि आपने ध्यान भजन नाम जप किया। जैसे कि आप चार बजे उठे और आपने आधा घंटा नाम जप किया और आप वापस सो गए। अगर आप वापस सो गए ना भक्तों, तो समझ लीजिए कि आपने ठोकर मार दी, जो आपको मिला था ना उसको आपने खो दिया। यानी आधे घंटे में जो ऊर्जा आपके अंदर बनी वो ऊर्जा वापस से ख़त्म हो जाएगी। जैसे कि अग्नि जली, अग्नि पे आपने पानी डाल दिया तो उसका कोई लाभ ही नहीं होगा, वो तो ख़त्म हो जाएगी। ऐसे ही जो आपकी ऊर्जा बनी, जो ऊर्जा ऊपर को उठी, अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में ही वापस सो गए तो वो ऊर्जा ख़त्म हो जाएगी, उसका आपको नुकसान होगा, यानी कि जीरो हो जाओगे आप, कोई लाभ नहीं होगा आपको। अगर आप लाभ लेना चाहते हो तो ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके भजन ध्यान नाम जप करें और दोबारा ना सोएं। नहीं तो ये समझ लीजिए कि भगवान ने आपके ऊपर कृपा की, आपको जगाया और आपने उस कृपा को ठोकर मार दी, यानी कि भरी थाली है भोजन की और आपने उसको ठोकर मार दी तो आपको भूखा ही रहना पड़ेगा। अब आपने ईश्वर की कृपा को अगर ठुकरा दिया, उठ करके वापस सो गए हो नाम जप करके, तो आपको ईश्वर की कृपा प्राप्त नहीं होगी, उल्टा आपसे भगवान नाराज होंगे। क्योंकि जो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सो जाते हैं ना, उनके पाप अपने आप बढ़ने लग जाते हैं। अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में जाग जाते हो तो आपके पाप घटने लग जाते हैं, आपके पुण्य अपने आप ही बढ़ने लग जाते हैं। शास्त्रों में ये कहा गया है कि ब्रह्म मुहूर्त की निद्रा पाप बढ़ाती है और ब्रह्म मुहूर्त में जागना पुण्य बढ़ाती है। तो अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में जागते हो तो आपके पुण्य अपने आप बढ़ जाएंगे। तो आप से हमारी हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप ब्रह्म मुहूर्त में जागकर दोबारा बिल्कुल भी ना सोएं। अगर कोई बहुत ज़्यादा मजबूर है तो वो सूर्य उदय के बाद ही सोए, ब्रह्म मुहूर्त में तो बिल्कुल भी ना सोए, और कोशिश करें कि सोए ही ना, और रात को ही सोएं। तो रात को 10 बजे आप सो जाएंगे तो सुबह 4 बजे तो आपकी अपने आप ही आंखें खुल जाएंगी और 4 से 5 उठ करके आप भजन ध्यान करें, अपना रूटीन बना लें। उसके बाद आप घूमना चाहते हैं घूमें, अपने और प्रतिदिन के काम करना चाहते हैं वो करें, तो आपको प्रभु की कृपा मिलेगी और आपको इसके अद्भुत लाभ मिलेंगे। लेकिन आप उठ के सो जाएंगे तो आपका नुकसान ही नुकसान होगा। भक्तों, कोई भी आपका प्रश्न हो कमेंट कीजिएगा। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।